नंडे कंड के दुन्या में सूफीजम में इंसानियत लोगाई इंसानी तेजीद के नमारुक दिंदर सिंदू दर्या एं गंगा जे कपन ते एड़ा रिशी वली एं सूफी पेदा थ्याएं जिन इंसानियत के सिधी राद एकारण लाए पान पतोड़े वाएं इस सिल्षलो कदीम दोर जे रिश्यन का शुरू थी गुरू नानक का थींदो गुरू रजनेश नहीं हलंदो आयवा है एड़ोई हिक सूफी मंच अश्फाक एहमद बोहो जें जी अज बावी आगस्ट ते ब्यानवे सालग्रा मलाई पई वन्याई अश्फाक एहमद उनन लेखकन मां हिको हो जें लखे मानन जी सोच यी मटाय चदी इन सूफी मंच जो जनम फेरोजपुर पंजाब में बावी आगस्ट उन्ही सो पंजवी इते थे हो उन्ही सो सते तालियन में जड़ें विरांगो थे हो ता इश्फाक एहमद पंजाब जे शहर लाहोर में अची रहे हो उन्ही गोवर्मेंट कालेज लाहोर मां अर्दू अदब में मास्टर्स कई अई पोर रेडियो अई टीवी जी दुन्या में अची वह हो साल 1902 में रेडियो तां तलकीन शाह नाले प्रोग्राम शुरू कहो उन्हाबाद साल 1904 में मरकजी अर्दू बोर्ड जो डारेक्टर मुकरर थे हो जगो अग्याली अर्दू साइंस पोर्ड जेनाले सां मशुरूर थे हो लेते हैं उन्हें जिन्दगी जा उन्हें ट्रीए साल गुजारे चाजा इश्वाक एमद जन्हेल जियाल अक जितोर में तालीम वारी वजारत सांपन जुडेल रहो उन्हें संदगी में वी एक खामते किताब लिख्या जिन्में नाविल, कहानियों एं मजमून शामिला है पी टीवी लाई लिखेल संदगी मन चले का सोधा एं एक महबत सो अफसाने के अवामी सतहते तमाम गणी पजीराई मिली संदगी खिद्मतन जे करे केस प्राइड अफ परफॉर्मेंस एं सितारे म्तियास जेड़ा एवार्ड पिन मिली रामन संगड अश्वाक एमज जे दर्सी प्रोग्राम जाविया के पिन अवाम में तमाम गणी मनता मिली संदस घरवारी बानो कुच्या जेका एक मशव लेख का हुई संदस क्लास पेलो हुई उन्हें नाविल राजा गिद लेक्यों इबई जाल मुट्स गड़ी लिखन अई दर्सी कम करण में जुड़ेल रहा इस सूफी मन्च 7 डिसंबर 2004 थे इफानी जान छ़दे वयो पर अज भी पेंजी लिखनें जे करे मदांजी दिल्यन में जेरो आए